ओम। प्रिय विद्यार्थियों, सुप्रभात। प्यारे बच्चों, नैतिक शिक्षा की इस कक्षा में आप सभी का स्वागत है। आज हम पाठ नंबर आठ को पढ़ेंगे और समझेंगे, जिसका शीर्षक है बड़े घर के गायक। तो आइए इसे हम प्रारंभ करते हैं। बादशाह अकबर के दरबार के प्रसिद्ध गायक थे तानसेन। तानसेन कौन थे? बादशाह अकबर के दरबार के प्रसिद्ध गायक थे। कहते हैं कि तानसेन जब राग मल्हार गाते थे तो वर्षा होने लगती थी। ऐसा सुना जाता है कि जब तानसेन जी जब अपना राग मल्हार, जब अपना वाद्य यंत्र गाना बजाना शुरू करते थे तो मानो ऐसा प्रतीत होता था कि वर्षा होने लगती थी। जब दीपक राग गाना आरंभ करते तो दीपक जल उठते। जब दीपक राग नामक गाना शुरू करते तो दीपक जलने लग पड़ते थे। एक दिन अकबर ने कहा, एक दिन अकबर बोले, जो उसके दरबार के जो बादशाह थे वो बोले, तानसेन, अरे तानसेन, यह सब कुछ तुमने जिससे सीखा है उसका संगीत हमें भी सुनवाओ। तानसेन से बोले कि अरे तानसेन, ये सब गाना बजाना जिससे आप सीख करके आए हैं, अर्थात जो आपके गुरु हैं, कभी उनका संगीत भी हमें सुनाओ। तानसेन ने कहा, शहंशाह मेरे स्वामी, मेरे गुरु स्वामी हरिदास हैं। तो तानशाह ने क्या, तानसेन ने क्या जवाब दिया कि अरे शहंशाह, अर्थात हे अकबर बादशाह, मेरे जो गुरु हैं वो स्वामी हरिदास हैं। उनका नाम क्या है? स्वामी हरिदास है। वे संन्यासी हैं, उन्हें किसी से कुछ लेना नहीं है, इसलिए वे आपके दरबार में नहीं आएँगे। उन्होंने कहा कि जो मेरे गुरु हैं उनका नाम स्वामी हरिदास है और वो संत हैं, संन्यासी है, उनको किसी से कुछ ना लेना है ना देना है, इसलिए वो आपके दरबार में नहीं आएँगे। स्वामी हरिदास वृंदावन में यमुना तट पर पत्तों की झाड़ियों में रहते हैं। जो स्वामी हरिदास है, मेरे गुरु हैं, वो वृंदावन में यमुना नदी के तट पर पत्तों पत्तों से बनी झोंपड़ी में रहते हैं। उन्होंने जो झोंपड़ी बनाई है वो पत्तों की बनी हुई है। अपने भक्ति संगीत से वे जंगल में मंगल मनाते हैं। अपने भक्ति भाव से, अपने संगीतों की भक्ति से वे जंगल में ही मंगल करते हैं, जंगल में ही गाना बजाना करते हैं। किसी के लिए वे गाते नहीं, अपनी मौज से गाते हैं। वो किसी के कहने पर किसी के लिए नहीं गाते हैं, वो अपनी मौज मस्ती के लिए और परमात्मा को प्रसन्न करने के लिए गाते हैं। उनका दुतारा केवल अपने लिए या भगवान के लिए। उनका जो दुतारा अर्थात जो वाद्य यंत्र है, जो उसे बजाने वाला जो यंत्र है, उसका नाम है दुतारा। उनका जो दुतारा है वो अपने लिए है या फिर भगवान के लिए है। अकबर ने कहा, इस ऐसा सुनकर अकबर क्या बोले, वे नहीं आ सकते तो हम उनके पास चलेंगे। कि ठीक है, यदि वो नहीं आ सकते हैं तो हम उनके पास चलेंगे, एक बार उनके दर्शन तो कर लें, अर्थात हम एक बार उनके दर्शन का लाभ उठा लें। तानसेन बादशाह को लेकर वृंदावन के उस जंगल में गए जहां स्वामी हरिदास रहते थे। तानसेन ने कहा ठीक है। तानसेन ने बादशाह को साथ लिया और वृंदावन के उस घने जंगल में चले गए जहां स्वामी हरिदास रहते थे।
देखा स्वामी हरिदास कुटिया के बाहर ध्यान में मगन बैठे हैं। वहाँ जाके क्या देखा कि जो स्वामी हरिदास हैं, वो अपनी कुटिया के बाहर ध्यान मगन में बैठे हैं, भगवान का ध्यान लगाए बैठे हैं। चुपचाप शांत, बिल्कुल चुपचाप और शांत। एक दुतारा उनके पास पड़ा है, परंतु वह भी बेआवाज। एक दुतारा उनके बगल में रखा हुआ था, जो उनका वाद्य यंत्र था, वो भी कैसा? बेआवाज, बेसुरा मतलब शांत होकर के रखा हुआ वो। बादशाह ने धीरे से कहा, तानसेन, बादशाह तानसेन से बोले कि अरे तानसेन, यमुना तट पर आकर भी क्या हम प्यासे ही जाएँगे? कि क्या हम यमुना नदी के तट पर आकर के भी प्यासे ही चले जाएँगे? अर्थात कहने का तात्पर्य यहाँ पर यह है कि क्या हम तानसेन के पास आ, सॉरी स्वामी हरिदास के पास आकर के भी बिना गाना सुने ही चले जाएँगे? इसका अर्थ है ये यमुना तट पर आकर भी हम प्यासे चले जाएँगे। इस, इस पंक्ति का अर्थ है ये। क्या कोई ऐसा उपाय नहीं कि स्वामी हरिदास गाने लगे? कि ऐसा कोई भी उपाय नहीं जिससे स्वामी हरिदास गाने शुरू कर दे? तानसेन ने कहा प्रयत्न करता हूँ सहसा आप चुप खड़े रहिए चुपचाप खड़े रहिए। तो तानसेन ने बोला कि मैं कोशिश करता हूँ प्रयत्न करता हूँ आप चुपचाप खड़े रहिए। तानसेन ने कुछ सोचा और फिर अपनी सितार उठाकर बजाना शुरू कर दिया। अब तानसेन ने थोड़ी देर विचार किया कि कैसे करूँ, कैसे शुरू करवाऊँ गुरु से। वो अंत में सोच करके उन्होंने अपना सितार उठाया और बजाना शुरू कर दिया। पहले थोड़ा ठीक बजाया, फिर जानबूझकर गलत बजाने लगे। पहले तो सही बजाया थोड़ी देर के लिए, बाद में खुद ही जानबूझ करके गलत बजाना शुरू कर दिया। स्वामी हरिदास ने सुना तो झुंझला उठे और बोले, अब जब स्वामी हरिदास ने सुना कि ये गलत बजा रहे तो झुंझला करके एकदम से मतलब एकदम से उलझ कर बोले, गलत बजाते हो तानसेन, सुनो। कहा कि अरे तानसेन, आप गलत बजा रहे हो। और कहा कि सुनो, और अपना दुतारा उठाकर बजाने लगे और खुद ही अपना दुतारा उठाया और बजाने शुरू कर दिया। उसके साथ साथ गाने लगे और साथ में वो गाने भी लगे। सारा वन उस गायन से गूंज उठा। जो सारा जंगल था वो उस गायन से गूंजने लग पड़ा, मधुर ध्वनि से गूंज उठा। वृक्ष और पौधे झूम उठे और पेड़ पौधे भी झूमने लगे। जंगल के हिरण स्वामी हरिदास के पास आकर खड़े हो गए। जंगल में जितने भी हिरण थे वो स्वामी हरिदास के पास आकर के खड़े हो गए। पक्षी शांत हो गए, मतलब जो जंगल में पक्षी चहचहा रहे थे वो भी मधुर ध्वनि सुन करके शांत हो गए, चुप हो गए। ऐसा प्रतीत होता था जैसे चलती हुई हवा भी ठहर गई हो। ऐसा अनुमान लगाया जा रहा था कि जैसे जो हवा चल रही थी वो भी ठहर गई हो, वो भी शांत हो गई हो। बादशाह मस्त हो गए और बादशाह उस गाने में मस्त हो गए। कितनी देर हो गई यह भी उन्हें पता नहीं चला। अब उस गाने को सुनते हुए बादशाह को कितना समय बीत गया ये भी उनको पता नहीं चला। अंततः जब हरिदास ने गाना बंद किया तो बादशाह और तानसेन उन्हें प्रणाम करके वापस चल पड़े। अंततः एट लास्ट जब उन्होंने बादशाह स्वामी स्वामी हरिदास ने गाना बंद कर दिया तो बादशाह और तानसेन ने उनको प्रणाम किया और चले आए वापस अपने महल।
रास्ते भर बादशाह बोल नहीं सके। रास्ते में, संपूर्ण रास्ते में बादशाह कोई बात नहीं कर सके। संगीत की मधुर ध्वनि उनके कानों में अभी तक गूंज रही थी। जो संगीत की, जो गाने की जो मीठी ध्वनि थी, गूंज थी, वो अभी भी उनके कानों में गूंज रही थी। रात्रि के समय बादशाह ने कहा, तानसेन, तुम बहुत अच्छा गाते हो। अब रात के समय तानसेन ने, बादशाह ने तानसेन से कहा कि अरे तानसेन, तुम बहुत अच्छा गाते हो, भारतवर्ष के सबसे बड़े गायक हो तुम, अर्थात आप जो हो भारत के सबसे बड़े गायक हो, फिर भी तुम्हारे गाने में वह रस क्यों नहीं, वह मस्ती क्यों नहीं जो स्वामी हरिदास के गाने में है। कहा कि अरे तानसेन, आप बहुत अच्छा गाते हो, भारतवर्ष के बहुत बड़े गायक हो आप, परंतु फिर भी आपके गाने में वो रस, वो मस्ती नहीं है जो स्वामी हरिदास के गाने में है। तानसेन ने हाथ जोड़कर कहा, संसार, तानसेन हाथ जोड़ के क्या बोले, अरे संसार, मुझमें और स्वामी हरिदास में बहुत अंतर है, कि मुझमें और मेरे गुरु हरिदास में बहुत अंतर है। मैं हूँ दिल्ली पति का गवैया, अर्थात मैं आपके जैसे दिल्ली का जो शासन करता अकबर है, ऐसे दिल्ली पति का गवैया हूँ। मैं दिल्ली पति के लिए गाता हूँ, अर्थात मैं आपके लिए गाता हूँ। स्वामी हरिदास जगतपति के गायक हैं। स्वामी हरिदास तो उसके गायक है जो पूरे जगत का स्वामी है, जगत का पति है, उसके लिए गाते हैं जो करोड़ों दिल्ली पतियों का पति है। जो स्वामी हरिदास जिसके लिए गाते हैं वो तो आपके जैसे कई बादशाह हैं, करोड़ों दिल्ली पतियों का पति है वो। ऐसे बड़े घर के ईश्वरी दरबार के गायक हैं, मैं छोटे दरबार का गायक हूँ। वे जो मेरे गुरु हैं स्वामी हरिदास, वो ईश्वरी दरबार के, भगवान के दरबार के बड़े घर के गायक हैं और मैं छोटे दरबार का गायक हूँ। अकबर ने सुना, सोचा, समझा और चुप हो गया। अकबर ने सुना, सोचा, समझा और चुप हो गया। धीरे से उसने अपने मन में कहा और अपने मन में धीरे से क्या बोला, जो भगवान के गुण गाता है उसकी वाणी में रस होगा ही, अर्थात जो परमात्मा का गुणगान करता है उसकी वाणी में तो रस हमेशा होगा ही। अतः बच्चों, इस पाठ से हमें यह शिक्षा मिलती कि हमें हमेशा भगवान की भक्ति में, भगवान की शरण में अपना जीवन बिताना चाहिए और हमेशा प्रसन्न रहना चाहिए। तो ये था हमारा आज का पाठ। इसके अभ्यास कार्य को हम कल करेंगे। इस पाठ की वीडियो को आप बार बार सुने और समझें। इन शब्दों के साथ इति ओम शम।